हेलो एवरिवान, आप ताथावात अपनाजा और आज मैं इस वीडियो पे एक चीज डिसकस करने वाला हूँ जो कि आप लोगों के लिए बहुत ही इंपोर्टेंट होने वाला है और ये आजकल के लिए एक बहुत ही ज़्यादा इंपोर्टेंट क्वेस्चन है क्योंकि 12 सिकंबर को तो नीट हो चुका है नीट का एक्जैम तो उसके बाद जो आंसर की है जो रिनाउंड कोचिंग इंस्टिट्यूट्स निकालते हैं तो उन में से बहुत सारे लोगों ने अपना आंसर की चेक भी कर लिया होगा और अपना स्कोर भी मतलब थोड़ा सा मतलब प्लस-वाइनस-20 या प्लस-वाइनस-10 कहिसाब से अपना स्कोर गेस भी कर लिया होगा और मतलब बहुत सारे यूट्यूब में जो कट आफ का प्रेडिक्शन है उससे मतलब एक आप प्रेडिक्ट कर भी लिए होंगे कि आप इस वार मतलब सेप सोन में है या नहीं है और बहुत लोग ऐसे होंगे कि जिनका स्कोर 500 आड़ा है मतलब मैं अन्रिजर्प्ट काटिगो बारेज में इस वार में नहीं हो सकता तो वो लोग मतलब अवी प्रिपयर करना चालू कर रहे होंगे और ऐसे होंगे कि जो दो साल का ड्रोपर है तीन साल का ड्रोपर है बहुत बाड़ा अटम्त दे चुके हैं ऐसा या फिर कुछ ऐसे भी होंगे जो की मतलब सेकेंड में सोच रहे होंगे तो उनके लिए जो एक मतलब free of cost जो अल्टीमिट जो option होगा तो वह होगा YouTube से यूट्यूब से आप पढ़ाई कर सकते हैं तो YouTube से आप जब पढ़ाई कर सकते हैं तो आपके मन में और सबसे बड़ा सवाल पहले ही आता है कि can you qualify a need or any other entrance examination तो मैं पहले तो specifically बोल देता हूं कि मैं सिरफ यहां पर neat के बारे में बात करूंगा बाकि जए इमेंस या advanced की बारे में बात मैं बिल्कुल ही नहीं कर रहा हूंगा यहां पर क्योंकि उस विसे में मेरा knowledge मतलब उतना ज्यादा नहीं है और इसलिए मैं उस विसे में जाऊंगा भी नहीं और अगर आप नीट की बारे में बात करें तो my answer will be yes, you can तो वही मैंने यहाँ पे एक छोटा सा मतलब handwritten pdf के format में लाया हूँ तो उस pdf से आपको मतलब चीजे समझाने वाला हूँ कि can you qualify need by starting from YouTube only? The answer is yes, तो आप में सिर्फ बहुत सारे लोग आप बोलेंगे कि कैसे yes, मतलब इतना क्या आसान है? जी नहीं, आसान तो बिलकुल ही नहीं है, क्योंकि अगर आपको YouTube से study करना है, तो पहली बात तो आपको बहुत ही ज़्यादा discipline होना होगा और आपको मतलब अगर आप अपने study के बारे में बहुत ही ज़्यादा serious है, आप dedicated है एकतम की मुझे नहीं, मुझे इस बार फोड़ ना है, मैं बहुत बार पिछली बार मेरा coaching में गया बहुत time waste होगा, या फिर से अगर coaching में जाओंगा तो फिर से बहुत time waste होगा, मैं coaching में नहीं जाओंगा, इस बार घर में बैठके एकतम मस्त पढ़ाई करेंगे और इस बार फोड़ के रहेंगे, तो अगर आप में ऐसा मतलब mentality है, तो आपको ज़रूर ये YouTube need clear करवा सकता है, अच्छा अब आपके मन में जो दूसरा सवाल पैदा होगा, कि अच्छा YouTube में तो lot of content है, मतलब क्या कहा है, YouTube में ocean of content है, need related, तो उन में से मतलब कैसे हम चूज करेंगे कि कौन सा वाला हमारे लिए अच्छा है, कौन सा वाला हमारे लिए बुड़ा है, मतलब बहुत सारे educator है, और मतलब सारे ही educator, generally सारे ही educator काफी अच्छे है, काफी मैनत कर रहे हैं, आप लोग क कुछ लोग का काफी marks कमारा होगा, तो मतलब काफी उन लोग को बुड़ा लगा होगा, तो रहे depressed भी होगे, तो आप लोग क्या कर सकते हैं, अभी एक हफता time निकालिए, एक हफता time निकाल के क्या कीजिए, जो YouTube में लेक्चर है, physics, chemistry, biology, इन सब का lecture को, मतलब कुछ कुछ ट motion in 1D topic है, तो motion in 1D topic का, मतलब अगर किसी का playlist में 8 total lecture है, तो उस 8 में से आप क्या कीजिए, पहले एक या दो देखिए, तो ऐसे ही, मतलब होई एक या दो, जो topic है, उन topic का lecture, आप X सर से पहले देखिए, Y सर से फिर देखिए, फिर Z सर से देखिए, ऐसे करके, मतलब 5 या 6 पह से भी, आपको मतलब पहली कुछ lecture को देखने के बाद ही, आपको समझाएगा कि नहीं जी, मुझे तो इन सर का पढ़ाया हुआ, सबसे अच्छे से समझा रहा है, तो ऐसे आप maximum to maximum 2 ही teacher को चूझ कीजिए, ठीक है, यहाँ पर मैंने 4-5 दिन लिखा है, लेकिन आप 4-5 दिन क मतलब अलावा भी, अगर एक्स्ट्रा 2-3 दिन अगर आप लेना चाहें, तो ले लिजिए, यह आपका time investment है, यह आपका time waste बिल्कुल भी नहीं वाना जाएगा, तो आप अच्छे से sufficient time लिजिए, time लेके, ऐसे ही पहले, मतलब 5-6 teacher को shortlist कीजिए, उन में से, उन में से, जिन लोगों का बढ़ाया हुआ चीज, आपको सबसे अच्छा समझा रहा है, मतलब सबसे बैतर, मतलब ऐसा मतलब पढ़ने के बाद ऐसा लगना चाहिए, कि वा, teacher हो तो ऐसा, तो ऐसा feel, मतलब, चीजों को अगर आपको feel करवा दे, तो ऐसे teacher, ऐसे maximum दो आप चूज कर क्योंकि ज्यादा teacher का, मतलब lecture आप बार बार नहीं देख सकते हैं, जब आप ultimate preparation कर रहे होंगे, आपका preparation journey जब चालू हो जाएगा, तब आप time waste effort नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आप already drop कर रहे हैं, और ज्यादा time waste आप बिल्कुल भी effort नहीं कर सकते हैं, तो आपको क्या करना है, single topic का multiple teachers से देखना है, देखके teacher को choose करना है, यहाँ पर मैंने कुछ अपना recommendation दिया है, यह बिल्कुल ही मेरा recommendation है, मतलब यहाँ पर मैं कोई teacher को recommend नहीं कर रहा हूँगा, यहाँ पर मैं recommend कर रहा हूँगा, कुछ method, जिन method को आप follow करेंगे, तो आपको एक अच्छा guide या पर अ subject and follow them, तो आपको ज्यादा teacher नहीं लाना है, क्योंकि ज्यादा teacher हो जाएगा, तो एक ही topic, मतलब दूसरे teacher दूसरे आपको उससे बढ़ा सकता है, तुससे आपका मतलब क्या होगा कि कुछ दिर आप confused हो जाएंगे, फिर आपका time waste होगा कि सोचेंगे नहीं, यहाँ पर कुछ गड़ बड़ी होड़ा, फिर आप teacher ढूंडेंगे, ऐसा मत कीजिए, selective दो रख लीजिए, कि यह इस सर से अगर समझ नहीं आया, तो मैं उसी सर से देखूंगा, और हाँ, अगर ऐसा कभी-कभी हुआ, तो ऐसा ज्यादा होना नहीं चाहिए, आपको teacher ऐसे ही choose करना चाहिए, वो भी मैं आगे बोलूंगा, कि अगर ऐसा हुआ कि suppose कोई topic है, जो कि दोनों ही teacher ने अच्छे से cover नहीं किया, तब आप third के लिए देख सकते हैं, लेकिन आपको I think ज़रूरत नहीं पड़ेगा, अगर आप intelligently पहले ही choose कर ले, अच्छे से teacher को, इसके बाद क्या है, कि look for the teacher who as covered maximum amount of syllabus, preferably whole syllabus, जो मैं कहा रहा है, अगर आप ऐसा ही दो teacher को choose कर ले, जो कि, मतलब, nearly about whole syllabus बुड़ा करा दिया है, तो तो आपका कोई problem ही नहीं है, बुड़ा syllabus उसी सर teacher ने करवा लिया है, उसी mentor ने करवा लिया है, तो आप उन्हीं का lecture देखिए, सोच ये कुछ topic समझ नहीं ह तो कोई बात नहीं है, जो X teacher से समझ नहीं है, तो Y teacher से समझ लूँगा, लेकिन X और Y इन्हीं दोनों में आपको limit करना है, Z में बिल्कुल भी नहीं जाना, तो ऐसे teachers के channel को आप YouTube में ज़रूर subscribe कर लिजिएगा, और उनका जो bell icon है, वो भी दबा दीजिए, क्योंकि कोई भी यह आपको distraction से बचाने के लिए help करेगा, क्योंकि YouTube में क्या होता है, कि आप लोग उन्हें बहुत सारे channel सब्सक्राइब करके रखा होगा, और हर एक channel का अगर bell icon दबा दे तो उनका notification आकर आकर आपका बहुत time waste करवा देगा, आप कुछ पढ़ रहा है, एक notification आया कि कोई भा साल होगा, यह एक देश साल आपको मतलब YouTube से पढ़ना है, मतलब YouTube आपके लिए coaching classes की तरह होना चाहिए, coaching classes में आप क्या कुछ मतलब ज्यादा सरारती वाली चीज़े या कुछ मतलब जो हसी मजाग वाली चीज़े करते हैं क्या, बिल्कुल नहीं करते हैं तो यहाँ पे भी यह बहुत important है कि for biology and inorganic part, look for a teacher or mentor who gives you pneumonia, तो biology and inorganic के लिए अगर आप चाहे और आपका main दो teacher है वो लोग नहीं दे रहे हैं तो आप YouTube में कुछ tricks वाले वीडियो होते हैं या फिर निमोनिक वाले वीडियो होते हैं क्योंकि इनमें आपको बहुत सारे चीज़े याद रखना होगा जो biology में morphology या फिर animal kingdom, plant kingdom इसमें बहुत सारे example आपको रटने होते हैं याद करने होते हैं तो उनके कुछ निमोनिक होते हैं तो निमोनिक वाले चैनल जो है उनको आप चाहे तो subscribe कर सकते हैं मतलब उसमें भी आपको जादा नहीं जब जरूरत पड़े आप उसको ढू तो यह आपको याद रखना है third वाला point इसके बाद क्या है कि you may choose a channel which solves PYQ live on YouTube if you wish I also can suggest तो यह बहुत important है कि जो बहुत सारे YouTube channel होते हैं जहां पर कि live YouTube में आके वो लोग कुछ solve करवाते हैं कुछ questions solve करवाते हैं तो वो आपको ज़रूर देखने हैं और उन channels को आपको follow करने है as a question solving channel या फिर as a PYQ solving channel क्योंकि वो लोग मतलब अच्छे से explain करते हैं concept भी explain करते हैं उस PYQ के साथ तो आपका अच्छे से revision भी हो सकता है और इन channel में जो question कराता है वो question पहले आपको खुद से करना है pause करके फिर आपको करना है अगर आप time save करना चाहें तो आप YouTube में live मत दे अगर आप चाहें तो मैं किसी और lecture में ऐसे ही कुछ channel के बारे में आपको suggest कर दूँगा जो की need specific है और जिनमें यह need का PYQ solve करवाया जाता है या फिर और भी बहुत सारे question होते हैं उनको solve कर रहा जाता है तो वो आप comment section में जरूर बता दीजिए तो मैं जरूर ऐसा video बना द विश्वास जरूर रखना चाहिए क्योंकि आपका mentor इतना मैंनत कर रहा है वो तो मतलब YouTube में मैंनत कर रहा है मतलब आपसे कोई पैसा नहीं रहे रहा है आप लोगों को लगा कि नहीं मेरा teacher तो उतना मेरे लिए dedicated नहीं है लेकिन नहीं YouTube में जो बढ़ाता है ज्याद अज़ कर ले तो वो लोग बहुत ही मेंनत की होते हैं और बहुत ही dedicated होते हैं तो उन पर आपको faith रखना है अच्छा चलिए अब हम अगले point पर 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 जो है for YouTube learning my recommendation will be laptop तो यहाँ पर यह जो मतलब question जो आ रहा था कि जो online studies के लिए आपको कौन सा device लेना चाहिए mobile phone या फिर laptop तो my recommendation will be laptop क्यों क्योंकि इसमें होता है क्या larger screen larger screen आप मतलब आप अगर YouTube में study करेंगे तो आपको दिन में तो बहुत ज़ाद है amount of time आपको यह laptop या फिर ऐसे ही device के मतलब आस पास रहना पड़ेगा screen time आपका बहुत ज़ादा होगा तो इसलिए मतलब अगर थोड़ा बड़ option and it has very less data charge as compared to a broadband which will be needed for your laptop तो आप फोन से भी देख सकते हैं जैसा कि मैंने कहा और अगर आप मुझ से कुछ से पूछे तो मैंने कुछ से भी मतलब फोन से ही किया था मेरे जो online studies related जो चीज़े थे या फिर YouTube से मैंने इतना भी study किया है अच्छा है आप आप लोग कहेंगे कि सब कुछ समझ के लेकिन distraction का क्या है अगर फोन में कुछ करेंगे तो उसमें तो notification आएगा distraction बहुत होगा इसका क्या करें तो देखो distraction के बार में मैं एक CD चीज़ बता सकता हूं अगर आप effort कर सकते हो तो laptop ले लेड़ो laptop में तो कोई WhatsApp या फिर Facebook का notification नहीं आएगा या फिर है ठीक है काम का है रखतो लेकिन जो WhatsApp फिर भी ठीक है काम का है रखतो Instagram या फिर जो Facebook है यह इन सब को uninstall कर सकते हो इतना तो आप लोग smart हो ही या फिर मतलब क्या ही कहूं अगर इसके बाद भी आप लोग कर नहीं मतलब यह भी मुझ से नहीं होता फिर भी मैं मतलब YouTube से अचाता हूं तो I can say if you have that dedication that fire in you to crack the entrance exam you can easily get rid of distraction yes you can easily get rid of that distraction because if you don't get rid of your distraction then you will never be able to crack your exam and that will waste another year another year another year another year from your life and time once gone is gone forever remember that time once gone is gone forever so what you can do is just fix up your routine and try to follow it try to follow it for few weeks then you will automatically be used to it आपको आप जब routine बनाएंगे तो आप अगर उस routine को follow up करने की कोशिस करेंगे तो पहले कुछ दिन आपको problem होगा बाद में धीरे धीरे वो आदत पर जाएगा और जब आदत पर जाएगा तब आपको मजा भी आने लगेगा यह आपको मेरी guarantee है क्योंकि मैंने भी यह चीज face किया था पहले और फिर मैंने उस routine को fix किया और routine को fix करने के बाद उस routine को follow किया और follow करते करते धीरे धीरे मैं अपने preparation को enjoy करने लगा एक last but not the least point you need to think this preparation period as your journey it is like marathon तो marathon में आप क्या करते है क्या पहले ही एकदम उसेन बोल्ट की तरह sprint करते हैं नहीं करते हैं तो marathon में आपको धीरे स्टार्ट करना परता है क्योंकि यहाँ पर आपका stamina मतलब maintain करना है यहाँ पर आपका stamina matters not your speed आपको end moment तक डटे रहना है और मेहनत भी करना है so to reach the finish line you need to put effort daily यहाँ पर बूंद बूंद पानी से सागर बनता है यह वाला theory यहाँ पर काम करता है ना कि एक दिन में मतलब एक दिन में पूरा सिले बस खतम कर देंगे फोर देंगे यह सब यहाँ पर नहीं चलेगा आपको हर दिन वार्क करना है और हर दि के बाद जब आप सोने जाएंगे तो आपको लगना चाहिए कि हाँ आज कुछ काम किया tomorrow when I will get up I will be a better version of myself than yesterday ठीक है इसी बात के साथ इस सेशन को करते हूं समाथ उम्मीद है आपका जो मतलब यह YouTube से पढ़के क्या नीट क्लियर हो सकता है क्या हमें चूज करना चाहिए कैसे हमें teacher choose करना चाहिए कौन सा device based होगा distraction के बारे में क्या यह सब आपको clear हो चुका होगा आप मिलते हैं फिर अगले किसी lecture पर तब तक के लिए आप चैनल को subscribe कर सकते हैं मैं भी इस चैनल पर biology पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूं और subscribe कर सकते हैं चैनल को share कर सकते हैं और अगर अगर आप कुछ और वीडियो के बारे में अगर आप कुछ और टॉपिक पर वीडियो चाते हैं तो comment section में ज़रूर बताए है thank you very much for your time all the very best for your exam